मोदी जी कितनी देर लगेगी इस मटका बिरयानी को तैयार होने में? आज आपने घर से भी रोटी नहीं लाने दी, आपने बोला यहीं खेत पे ही मटके में मटका बिरयानी बनाएंगे, तो मैंने भी कहा चलो कोई बात नहीं, बहुत दिन हो गए आपके हाथ की मटका बिरयानी नहीं खाई है। लेकिन मोदी जी कम से कम बैठे 2 घंटे हो गए, अभी तक आपकी मटका बिरयानी बनके तैयार नहीं हुई है। मुझे तो बहुत तेज भूख लगी है, मैं तो कब से प्लेट लेके बैठा हूँ।
राहुल सब्र करो सब्र करो, सब्र का फल मीठा होता है।
लेकिन मोदी जी ये कोई फल थोड़ी है, ये तो बिरयानी है, ये मीठी कहाँ होगी? ये तो बड़ा चटपटी बनाई होगी आपने।
राहुल जब भी बोलोगे तुम बोलोगे उल्टा ही। कहने का ये मतलब है थोड़ा प्रतीक्षा करो, इंतजार करो थोड़ी देर। इस बिरयानी को जैसे हल्के हल्के बनने में वक्त लग रहा है, वैसे खाने में मजा भी आएगा। बस 2 घंटे का इंतजार और कर लो।
मोदी जी कैसी उल्टी बात कर रहे हो, 2 घंटे का इंतजार करने को कह रहे हो, 2 घंटे में तो ये मटका गर्म होके फट जाएगा। इस मटके के नीचे इतनी देर से आप आग जला रहे हो, अभी तक ये मटका बिरयानी बनके तैयार नहीं हुई है। वैसे मोदी जी अपना लोग खेत पर मेहनत करते हैं और हमेशा खेत पर ही भोजन ला के खाते हैं, लेकिन जब कभी कभी आपको मटका बिरयानी बनाने का मन करता है तो आप खेत पर ही मटका बिरयानी बना लेते हो और आपकी मटका बिरयानी खा के ऐसा लगता है उंगली चाटते रहो। लेकिन मोदी जी एक बात तो बताओ, ये मटका बिरयानी बनाते किस तरीके से हो? इसको बनाने की विधि मुझे बता दो।
राहुल ये मटका बिरयानी किस तरीके से बनती है ये तो मैं तुम्हें किसी हाल में भी नहीं बताऊंगा। तुम खाने से मतलब रखो और यहाँ पर बैठे बैठे खाने का इंतजार कर रहे हो। जब तक मटका बिरयानी तैयार हो रही है खेत को चारों तरफ घूम आओ, कहीं जानवर आके खेत को ना खा जाएं। जाओ देख के आओ।
मोदी जी जानवर भले ही आज खेतों को खा जाएं, लेकिन जब तक मैं आपके हाथ की बनी हुई मटका बिरयानी नहीं खा लूंगा तब तक मैं बिल्कुल कहीं पे भी नहीं हिलूंगा यहाँ से।
तो राहुल एक काम करो, इस मटके के नीचे जो मैं लकड़ी जला रहा था वो सूखी लकड़ी खत्म हो गई, जाके 2-4 सूखी लकड़ी ले आओ, नहीं तो ये मटका बिरयानी अधपकी रह जाएगी। जाओ जल्दी लाओ, आग बुझने वाली है।
मोदी जी हर चीज मैं ही लेके आऊं, चावल भी मैं लेके आया, ये मटका भी मैं खरीद के लेके आया और मटर भी मैं लेके आया। आपका काम सिर्फ मटका बिरयानी बनाने का है और लकड़ी भी मैं ही लेके आऊं क्या?
राहुल अगर खेत पे मटका बिरयानी खाना है तो लकड़ी तो लाना पड़ेगी, नहीं तो मटका बिरयानी अधपकी रह जाएगी। और भाई लोगों को वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। अखिलेश पता नहीं कौन सी आफत आ गई, पूरी मंडी धान से भरी पड़ी है और मैं भी अपने खेत की कटाई करके सारा का सारा धान इस मंडी में ले आया, लेकिन इस मंडी में धान को खरीदने के लिए कोई व्यापारी आ ही नहीं रहा है। अखिलेश ये तो बड़ा दिक्कत की बात है। ये देखो मैंने तो घर से चारपाई भी मंगा ली है, इसी पे आराम से बैठा रहता हूँ, क्योंकि अगर मैं अपने धान के पास से हट जाऊंगा कोई धान चुपके से ले जा सकता है।
लेकिन मोदी जी एक बात बताओ, यहाँ पर मंडी में कब तक पड़े रहोगे? आज आपको 4-5 दिन हो गए और इस मंडी में आपके धान का एक दाना तक नहीं बिका है। मैं कहता हूँ बराबर वाली मंडी में इस धान को लेके चले जाओ, वहां पे ये तुम्हारा धान बिक जाएगा।
अखिलेश तुम्हें क्या लगता है मैं खाली बैठा हूँ? आस पास की मंडियों में 50 फोन लगा के पूछ चुका हूँ, लेकिन किसी मंडी में धान का व्यापारी आ ही नहीं रहा है, कोई धान खरीदने के लिए आ ही नहीं रहा है। अब एक बात बताओ, इतना सारा धान है मेरे खेत का, कम से कम ये 300 कुंटल धान होगा। अब मैं दोबारा इस धान को लोड करने के लिए ट्रक मंगाऊं, फिर ट्रक को दूसरी मंडी में ले जाऊं, क्या मैं यही करता रहूंगा? मेरे इस धान का सारा का सारा पैसा तो इधर उधर ले जाने के बहाने में ही खत्म हो जाएगा। अरे राहुल, वो देखो एक व्यापारी आते हुए दिखाई दे रहे हैं, लगता है अपनी तरफ आ रहे हैं वो।
भाई साहब ये धान की ढेरी क्या आप ही की है?
जी भाई साहब, ये धान की ढेरी मेरी ही है। बोलो
क्या रेट में बेचोगे इस धान को? बोलो, अगर सही रेट में बेचो तो सारा का सारा धान आपका मैं खरीद लूंगा।
भाई साहब वैसे तो धान ये मेरा महंगा बिकना चाहिए था, लेकिन कोई खरीदने के लिए आ नहीं रहा है, इसीलिए मैं इस धान को आपको 2000 रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से बेच दूंगा।
नहीं भाई साहब, 2000 प्रति क्विंटल के हिसाब से तो आप धान का रेट महंगा बता रहे हो। अभी मैं बराबर वाली मंडी से ही आ रहा हूँ, वहां पे धान तो बिल्कुल 1000 रुपए क्विंटल बिक रहा है। अगर आप 1000 रुपए क्विंटल के हिसाब से इस धान को बेचो तो सारा का सारा धान आपका मैं अभी खरीद लूंगा।
भाई साहब मेहनत करके इस धान को खेत से उगाया है, ऐसे तो मैं आपको फ्री भाव में इस धान को बेच नहीं दूंगा। अरे 1000 रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से मैं धान को बिल्कुल नहीं बेचूंगा। जाओ, आपको धान खरीदना है तो बराबर वाले मंडी में ही चले जाओ, वहीं से धान की खरीदारी कर लो। यहाँ तो 1000 रुपए क्विंटल में आपको धान नहीं मिलेगा। मैं तो अपना धान 2000 रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से बेचूंगा। और भाई लोगों को वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
मोदी जी नाव तो आप ले जाने लगे, लेकिन ये बताओ इस नाव के बकाया पैसे कितने दिन में दे दोगे? क्योंकि तुमने मुझसे ये 50,000 में नाव खरीदी है और अभी आपने मुझे 10,000 रुपए दिए, 40,000 रुपए आपको मुझे देना है।
अरे शिवराज सिंह जी आपके पैसे दे देंगे, आपके पैसे सोने जैसे हैं। देखो एक तो नाव ये आपकी बहुत पुरानी है, कोई खरीदता भी नहीं, फिर भी हमने 50,000 में खरीद ली और आपको 10,000 रुपए भी दे दिए। अब बकाया पैसे कुछ ही दिन में दे देंगे, क्योंकि अब इस नाव को हम ले जा रहे हैं। हमारी तरफ समुद्र में बहुत मछली है, वहीं पे इस नाव से मछली पकड़ेंगे। हम तो समुद्र से ही मजदूरी करके मछली पकड़ के और उन्हें बेच के पैसा कमाते हैं।
लेकिन मोदी जी नाव ले जाने में कोई बुराई नहीं है, ले जाओ तुम लोग, लेकिन आप 5 लोग हो साथ में पार्टनरशिप में। अरे आप 5 लोग भी मिलके 50,000 रुपए नहीं कर पाए मेरी नाव के। अरे शिवराज सिंह जी आप भी बेफालतू की बात करते हो, हम सब लोगों ने मिलकर ही तो 10,000 रुपए किए थे जो तुम्हें दिए, 2-2 हजार रुपए पांचों लोगों ने दिए थे। मोदी जी एक बात बताओ, आगे आप और राहुल दोनों लोग इस नाव को उठाए हुए हो, पीछे अखिलेश और मैं उठाया हुआ हूँ। ये मनोहर लाल खट्टर जी तो ऐसे ही चल रहे हैं, इनसे कहो नाव में थोड़ा सहारा लगवाएं, बहुत भारी नाव है। लालू जी आप तो बेफालतू की बात करते हो, मैं देखो बीच में सहारा लगाया हुआ हूँ नहीं, मैं बीच में से नाव को उठा रहा हूँ। मोदी जी मुझे लगता है आपने इस नाव को शिवराज सिंह जी से महंगा खरीद लिया, कहीं ये समुद्र में ले जाते ही नाव पानी ना छोड़ दे ऊपर को।
नहीं मनोहर लाल खट्टर जी ऐसा बिल्कुल नहीं है, नाव पुरानी जरूर दिख रही है लेकिन इसमें एक भी छेद नहीं है। चलो जल्दी चलो, अपनों लोगों को दूसरे समुद्र में जाके मछली पकड़ना है, नहीं तो शिवराज सिंह जी के नाव के पैसे नहीं हो पाएंगे।
लेकिन मोदी जी एक बात बताऊं, 40,000 रुपए बहुत बड़ी रकम होती है। अभी अपना लोगों को 40,000 रुपए शिवराज सिंह जी को देना है, काफी ज्यादा मछली पकड़ना पड़ेंगी तो जाके इनके पैसे चुका पाएंगे अपना लोग।
राहुल तुम तो बेफालतू में कदर कर रहे हो, एक बार नाव लेके यहाँ से निकल जाओ, फिर तो जब अपने पास पैसे होंगे तब देंगे शिवराज सिंह जी को। अभी बस इनके सामने कह देते हैं कि अभी दे देंगे, अभी थोड़ी देना है अपनों को पैसे।
लेकिन मोदी जी नाव में वजन बहुत है, बहुत वजन है। वो बात बिल्कुल सही है, ओल्ड is gold. नाव जितनी पुरानी है उतनी अच्छी है, अच्छी नाव हाथ लगी है अपने। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
आओ जल्दी जल्दी चले आओ, जल्दी जल्दी चले आओ चूहे का खेल देखने के लिए। आपके गांव और कस्बे में आ गया चूहे का खेल दिखाने के लिए।
अच्छा भाई साहब एक बात पूछूं, बुरा मत मानना, ये आपका जो चूहा है ये कौन से करतब दिखाएगा?
भाई साहब आप भी अजीब बात करते हो, यहाँ पे आराम से बैठे हो तो पूरा खेल देखो चूहे का। मैं अभी इसे क्या बता दूं कि मेरा ये चूहा कौन सा खेल दिखाएगा, कौन सा करतब दिखाएगा। आराम से बैठे रहो।
भाई साहब बैठे तो हैं और क्या करें ये बताओ। जैसे मैंने सुना एक भाई साहब चूहे का खेल दिखाने के लिए गांव में आए, मैं खेत पर जा रहा था काम करने के लिए, खेत का काम छोड़ के तुरंत आपके पास यहाँ पे आके बैठ गया। लेकिन ये बताओ आप चूहे का खेल दिखाना कितनी देर में शुरू करोगे?
देखो भाई साहब आपको अगर ज्यादा जल्दी है तो आप अपने खेतों पे चले जाओ। यहाँ पर गांव के जब तक ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो जाएंगे तब तक मैं इस चूहे का खेल नहीं दिखाऊंगा।
भाई साहब गांव के लोग तभी इकट्ठे होंगे, आप जोर जोर से ढोल बजवाइए। आपके साथ जो भाई साहब आए हैं वो हल्के ढोल बजा रहे हैं।
अखिलेश क्या तुम हल्के ढोल बजा रहे हो? तेजी से ढोल बजाओ तभी तो गांव के लोग इकट्ठे होंगे, और जब ज्यादा लोग इकट्ठे हो जाएंगे हम लोग इस गांव से चूहे का खेल दिखा के दूसरे गांव में निकल जाएंगे।
मोदी जी कितनी जोर से ढोल बजाऊं? पिछले वाले गांव में एक बार तो ढोल फट चुका है, अब तो एडवांस में दूसरा ढोल भी नहीं है। अगर ये ढोल फट गया तो?
अरे तो इतनी भी जोर से मत बजाना कि ढोल फट जाए। एक तो वैसे भी चूहे का खेल देखने के लिए गांव के लोग नहीं आ रहे हैं। चलो जितने भी भाई साहब लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं इन्हीं को मैं चूहे का खेल दिखाता हूँ। सब लोग थोड़ा दूर दूर हो जाओ।
दूर दूर हो जाओ, इसका क्या मतलब भाई साहब, आप क्या कहना चाह रहे हो?
आपको शायद हिंदी समझ में नहीं आती, मैंने किसी और भाषा में थोड़ी बोला। ये कह रहा हूं मैं दूर को हो जाओ, मैं चूहे का खेल दिखाना शुरू कर रहा हूँ। ये मेरा चूहा थोड़ा खतरनाक है, काट भी लेता है।
अरे भाई साहब मैं तो आपके पास में बैठा हूँ, यहाँ पे बैठने में तो कोई दिक्कत नहीं है, इधर तो चूहा नहीं आ जाएगा।
देखो गारंटी तो मैं ले नहीं सकता, यहाँ पे भी चूहा आ सकता है। तुम लोग दूर दूर को खड़े हो जाओ और मैं चूहे का खेल दिखाना शुरू करता हूँ। अब देखो मेरा ये चूहा 10 फुट ऊपर उछलेगा, ऊंची छलांग लगाएगा, इसीलिए मैं कहता हूँ दूर को खड़े हो जाओ। चूहे के इस खेल को देखने में तुम्हें बहुत ही मजा आएगा।
अरे भाई साहब मजा क्या आएगा, पहले तो आप डरा रहे हो कि दूर को खड़े हो, मजा क्या आएगा। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
देखो मोदी जी, एक चम्मच आपका
एक चम्मच मेरा, फिर मैं एक चम्मच इस कढ़ाई में से लूंगी, फिर आपको एक चम्मच दूंगी। इसी तरीके से अपनी इस बनाई हुई मैगी का बंटवारा हो जाएगा।
नहीं बहन सोनिया जी, इस तरीके से इस बनाई हुई मैगी का बंटवारा नहीं होगा। देखो बहन सोनिया जी, इस कढ़ाई में इस मैगी को बनाया गया है, इसीलिए इस पूरी कढ़ाई पे मेरा हक है। तुमने अपनी प्याली में जितनी मैगी बनाई हुई लेना थी वो ले ली, अब बस इतनी मैगी खा के संतुष्ट हो जाओ।
बेफालतू की तो बात करो मत मोदी जी, अगर आपकी कढ़ाई है लेकिन इस मैगी को बनाने में गैस तो मेरी खत्म हुई है, मेरे चूल्हे पे आपने ये मैगी बनाई है, मानती हूँ कढ़ाई आपकी है, इसलिए इस बनाई हुई मैगी पे मेरा हक ज्यादा है, मैं ज्यादा लूंगी मैगी। और आप कितनी मैगी खाओगे? देखो आपकी पूरी की पूरी प्लेट भरी पड़ी है मैगी से, पहले ये तो खाओ। अरे वो देखो मोदी जी, सीढ़ी के रास्ते से मायावती जी आ गई।
अरे बहन मायावती जी, आप किस लिए आई हो, आप तो बताओ यहाँ पे।
अच्छा मोदी जी, मैं किस लिए आई हूँ? एक बात बताओ, इस मैगी को दुकान से लाके तो मैंने ही आपको दिया था और मैंने आपसे ये कहा था जब ये मैगी बन के तैयार हो जाए, खाने के लिए तैयार हो जाए तो मुझे बुला लेना, लेकिन इस बनी हुई मैगी का बंटवारा आप दोनों लोग आपस में कर रहे हो, मुझे क्यों नहीं बुलाया? इस मैगी को मैं भी खाऊंगी।
लो बहन सोनिया जी, अपनों ने सोचा था यहाँ पे छत पे आके मैगी का बंटवारा कर लेंगे, बहन मायावती जी को पता भी नहीं चलेगा, लेकिन ये तो आ गई। अब इस मैगी का बंटवारा 3 जगह करना पड़ेगा। बहन मायावती जी ऐसा करो, ये कढ़ाई में जो मैगी बची हुई है ये आप ही खा लो।
मोदी जी ऐसा नहीं चलेगा, इस कढ़ाई में तो जरा सी मैगी बची और बहन सोनिया जी ने और आपने अपनी प्लेट और प्याले में बहुत सारी मैगी निकाल रखी है। मेरी कढ़ाई में तो अब थोड़ी सी मैगी बची, इतनी मैगी मैं नहीं खाऊंगी। अपनी इस प्लेट में से और बहन सोनिया जी अपनी इस प्याले में से थोड़ी थोड़ी मैगी मेरी इस कढ़ाई में डालो।
अरे बहन मायावती जी, आप बेफालतू की बात करती हो, ये कढ़ाई बहुत बड़ी है, इसमें मैगी तुम्हें कम लग रही है, लेकिन असल में इसमें मैगी हमारी प्लेट और प्याले से ज्यादा महंगी है, खा लो इसे। लेकिन बहन सोनिया जी और बहन मायावती जी, मिल बांट के कोई भी चीज पका के खाने का मजा ही निराला है। और भाई लोगों, वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।